नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं सिटी 60 और मैं हूं आपके साथ संजय यादव। खबरों की शुरुआत करते हैं सिटी की खबरों के साथ। राजस्थान के मुख्यमंत्री AshokGehlot समेत देश भर के कई बड़े नेता दिल्ली में मौजूद। सीएम AshokGehlot ने कहा कि देश का लोकतंत्र खतरे में है। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी पर मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप बेबुनियाद हैं।
लगभग 70 साल तक जो देश का स्वर्णिम इतिहास बना, आधुनिक भारत जो दिख रहा है, आज़ादी के वक्त क्या था, आज क्या है, आपको मालूम है। पर ये 8 साल का काला अध्याय है। इतिहास में इस 8 साल के इतिहास लिखा जाएगा तो काला अध्याय के रूप में लिखा जाएगा। काला अध्याय इसलिए कि संविधान की धज्जियाँ उड़ रही है, लोकतंत्र खतरे में है, पूरे देशवासी बहुत दुखी हैं, तनाव में हैं।
राहुल गांधी से दिल्ली में ईडी की पूछताछ, लेकिन सचिन पायलट समेत कई कांग्रेसी नेताओं को हिरासत में लिया गया। पायलट ने कहा, कांग्रेस कर रही है लोकतंत्र बचाने की कोशिश। दिल्ली में आज कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने जोरदार प्रदर्शन किया, तो वहीं पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा ने केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा। पीसीसी चीफ डोटासरा ने कहा कि केंद्र सरकार ने तानाशाही की सारी हदें पार कर दी है। पुलिस घरों में घुसकर हमारे साथियों को पकड़ रही है, लेकिन कांग्रेस कार्यकर्ताओं को ना झुकेंगे कार्यकर्ता और ना ही डरेंगे।
गुंडागर्दी की भी पराकाष्ठा है। कांग्रेस के एआईसीसी के भवन में घुस घुस के दिल्ली पुलिस मार रही है। कांग्रेस पार्टी के कार्यालय में कोई कार्यकर्ता खड़ा है, उसको छीन छीन के मार रहे हैं। इससे ज्यादा इस देश का दुर्भाग्य क्या होगा। हमारा चाहे वो खून कर दें, हम पीछे हटने वाले नहीं है। राहुल गांधी डरने वाला नहीं है। ये जो अत्याचार की पराकाष्ठा ये लोग बात कर रहे हैं, इनको समझ लेना चाहिए कि पूरे देश में कांग्रेस कार्यकर्ता का खून खौल उठा है। आज हमारे घर में घुस करके, पहले घुसने नहीं दिया, अब घर में घुस के मारा पीटी कर रहे हैं।
कोटा में बीजेपी के प्रदेश कार्य समिति के बैठक के दूसरे सत्र में बीजेपी ने गहलोत सरकार के खिलाफ ब्लैक पेपर जारी किया। ब्लैक पेपर जारी करते हुए उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र सिंह राठौड़ ने गहलोत सरकार पर जमकर हमला बोलते हुए कई मामलों में सरकार को घेरते हुए कहा कि आज प्रदेश के आर्थिक हालात खराब हैं, प्रदेश बेहिसाब कर्जे में डूबा हुआ है और प्रदेश में आपातकाल जैसे हालात बने हुए हैं।
विकास काम पूर्णतः ठप है। राजस्थान आज आर्थिक आपातकाल की ओर बढ़ चुका है। राजस्थान के अंदर इन 42 महीनों में 1,31,000 करोड़ रुपए इन्होंने कर्जा ले लिया। जीडीपी का 47.2% कर्जा ये राजस्थान के अंदर है। और आज राजस्थान के अंदर जो राज्य वित्त आयोग के आधार पर जो पैसा मिलना चाहिए स्थानीय निकाय को, वो भी सरकार नहीं कर रही है।
जयपुर में राजस्थान हाउसिंग बोर्ड मुख्यालय पर प्रदर्शन। राज्य आंगन सोसाइटी के बैनर तले लोगों का प्रदर्शन। सुविधा क्षेत्र में फ्लैट बनाने की योजना का विरोध। हाउसिंग बोर्ड ने सुविधा क्षेत्र में सौंपी थी जमीन, 22 साल बाद अवाप्त जमीन पर किया अतिक्रमण।
इसी स्थान पर जब पहले इन्होंने नीलामी की योजना लेकर के आए थे, हम हाईकोर्ट का स्टे लेकर करके आए, नीलामी योजना निरस्त हुई। अब दोबारा उस योजना को 13 साल बाद में दोबारा ये रेजिडेंस फ्लैट्स के रूप में लेकर के आ रहे हैं। और जो ये बोल रहे हैं वो सरासर झूठ है। वो शपथ पत्र दें और कहें कि मेरी नौकरी चली जाएगी यदि मैं गलत बोल रहा हूँ तो हम मानेंगे कि ढाका साहब सही बोल रहे हैं।
प्रदेश की बिजली कंपनियों के इंजीनियरों का महापड़ाव, 3 दिनों से धरने पर बैठे जूनियर इंजीनियर वेतन और कैडर विसंगति को दूर करने के लंबे समय से कर रहे हैं मांग। चूरू के रतनगढ़ में सरपंच और पुलिस की मिली भगत, पुलिस ने पीड़ित परिवार की महिलाओं के साथ की मारपीट, सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल। जयपुर में जीडीए प्रवर्तन दस्ते ने की बड़ी कार्रवाई, अवैध 4 मंजिला व्यावसायिक बिल्डिंग का एंट्री गेट किया सील। दिसंबर महीने में अवैध निर्माण हटाने का दिया गया था नोटिस। मौके पर अवैध निर्माण नहीं होने देने के लिए गार्ड नियुक्त किए गए थे, लेकिन उसके बावजूद अवैध निर्माण रहा जारी। अजमेर के ब्यावर में जिला पुलिस कप्तान विकास शर्मा और डिप्टी सुमित मेहरड़ा के निर्देश पर चलाया जा रहा यातायात सुरक्षा अभियान जारी है। अभियान के अंतर्गत यातायात पुलिस द्वारा चांग गेट क्षेत्र में वाहन चालकों को यातायात नियमों से अवगत करवाया गया। इस मौके पर यातायात पुलिस ने नियमों को तोड़ने पर कई वाहन चालकों के चालान काटे। देवपुरी ग्राम पंचायत के चौसला गांव में पुलिस और प्रशासन की मौजूदगी में सिवाय अचक और आबादी वाले जमीन पर जेसीबी की सहायता से अतिक्रमण हटाया गया। पिछले 2 साल से मिल रही थी शिकायत। झुंझुनू के सीएलजी मेंबर्स ने सिंघाना कस्बे के बाजार में दुकानदारों द्वारा किए गए अतिक्रमण का मुद्दा उठाने के बाद पुलिस ने दुकानदारों को अतिक्रमण न करने की चेतावनी दी। दुकानों के आगे अवैध रूप से रखे सामान को किया जब्त। झुंझुनू में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार के 8 साल की उपलब्धियों को लेकर बीजेपी ने आयोजित किया कार्यक्रम। सेवा सुशासन और गरीब कल्याण कार्यक्रम के अंतर्गत विभिन्न ग्रामीण गरीब जन कल्याणकारी योजनाओं के लाभार्थियों को घर जाकर सम्मानित किया गया। बाड़मेर जिले के कवास कस्बे में बोलेरो में सवार होकर आए 5 अज्ञात चोरों ने महज 12 मिनट में ही 38 लाख रुपए से भरा हुआ एटीएम मशीन ही उखाड़कर फरार हो गए। घटना की जानकारी के बाद जिले भर में पुलिस ने नाकेबंदी करवाई, लेकिन अब तक पुलिस के हाथ खाली हैं और एटीएम चोरी करने वाले अज्ञात चोरों का कोई सुराग नहीं लगा है।
बैंक के नीचे ही एटीएम है जहाँ दो मशीनें लगी हुई है और वहाँ पे हर समय चौकीदार रहता है। रात में चौकीदार 10 बजे की पारी वाला चौकीदार तो था, लेकिन रात्रि वाला जो चौकीदार था वो ड्यूटी पे आया और फिर चला गया। इसका फ़ायदा चोरों ने उठाया और 5 लोग आए, कैंपर गाड़ी इसमें यूज हुई है, एटीएम को उखाड़ कर ले गए। उसमें 38 लाख का कैश है। पुलिस ने मौका निरीक्षण कर लिया है और एफएसएल टीम हमने भेज दी है, एमओबी टीम भी भेजी है। हमारी तरफ से टीमें बनाकर हम इसमें पूरा प्रयास कर रहे हैं।
जयपुर के शिवदासपुरा थाना इलाके में वारदात करने की फिराक में घूम रहे चेनपुरिया गिरोह के 4 बदमाशों को पुलिस ने गिरफ्तार किया। बदमाशों के खिलाफ पूर्व में लूट, अपहरण, हत्या का प्रयास, डकैती और आर्म्स एक्ट के मुकदमे दर्ज हैं। अपराधी सोशल मीडिया पर अवैध हथियार दिखाकर लोगों में भय पैदा करने के काम कर रहे हैं।
उदयपुर के हिरणमगरी थाना क्षेत्र में देर रात पार्किंग को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया। देखते ही देखते एक पक्ष के लोगों ने दूसरे पक्ष के लोगों पर तलवार से हमला कर दिया, जिसमें आधा दर्जन लोग घायल हो गए। कुछ लोगों ने इस पूरे घटनाक्रम का एक वीडियो भी बना लिया है जो वायरल हो रहा। हिरणमगरी थाना पुलिस ने मामला दर्ज करके जांच शुरू कर दी है। सवाई माधोपुर के बौली में अतिक्रमण को लेकर प्रशासन लगातार कार्रवाई को अंजाम दे रहा। बौली उपखंड में मित्रपुरा तहसील क्षेत्र के ग्राम पंचायत उदगांव में प्रशासन की मौजूदगी में सरकारी भूमि से अतिक्रमण हटाया गया।
गाँव में स्कूल की जमीन पड़ी हुई थी जिस पर लोगों का अतिक्रमण था। उस जमीन का सीमा ज्ञान करके और चिन्हित करके जेसीबी से उसकी जगह जगह पे बाउंड्री बनवाकर स्कूल के प्रिंसिपल को हैंडओवर कर दी।
अजमेर के आदर्श नगर थाना क्षेत्र अंतर्गत आने वाले उत्तरांचल कॉलोनी में एक नवीं कक्षा की छात्रा ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर लिया। मामले में आदर्श नगर थाना पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम करवाया और शव परिजनों को सौंप दिया है। पुलिस अब इस मामले में मुकदमा दर्ज करके जांच कर रही है।
एक लड़की ने सुसाइड कर लिया फांसी लगा करके, जिसकी इतला पर मैं वहाँ पर गया। कमरा खुला हुआ था, बच्ची को परिजनों ने पंखे से उतारा हुआ था, फर्श पर लिटा रखी थी। लड़की का नाम पायल है और 9th class में पढ़ती है। वजह का अभी कोई क्लियर कोई पता नहीं है। सुसाइड नोट भी कोई नहीं मिला है। वहाँ पर कमरे में तलाशी की गया।
करौली के मासलपुर थाना इलाके में मारपीट से जुड़ा मामला, एक ही चोट के दो अलग अलग मेडिकल रिपोर्ट देने का मामला। हाईकोर्ट ने करौली कलेक्टर को दिया आदेश। मामले की आरएएस अधिकारी से जांच करवाने के आदेश दिए। अदालत ने मामले में करप्शन की जताई आशंका। धौलपुर शहर की कोतवाली थाना पुलिस और जिला डीएसटी टीम ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए दस्यु केशव गुर्जर गैंग के सदस्य बदमाश रामपाल गुर्जर को गिरफ्तार किया। बदमाश दस्यु केशव गुर्जर गैंग को हथियार सप्लाई करने जा रहा था। बदमाश के कब्जे से भारी मात्रा में अवैध हथियार और एक कार जब्त की गई।
वांछित अपराधियों व शातिर बदमाशों की धरपकड़ के अभियान के तहत कल रात्रि में डीएसटी पुलिस तथा थाना कोतवाली पुलिस द्वारा रामपाल गुर्जर पुत्र इंदर सिंह गुर्जर देवकपरा मोरली को 3 कट्टा तथा कारतूस के साथ गिरफ्तार किया गया है। जो दस्यु फरार हैं उनको यह अवैध हथियार सप्लाई करने की संभावना बताई जा रही थी और इसकी सूचना पर इसको गिरफ्तार किया गया है और अनुसंधान इस संबंध में अनुसंधान जारी है।
जयपुर के सामोद में युवक को सोशल मीडिया पर पोस्ट करना भारी पड़ गया। धर्म विशेष के खिलाफ सोशल मीडिया पर टिप्पणी करने पर पुलिस ने किया गिरफ्तार। बांसवाड़ा पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए लूट गिरोह का खुलासा किया है। पुलिस ने इस गिरोह के 3 आरोपियों को गिरफ्तार किया। गिरफ्तार आरोपियों में पुलिस ने एक नाबालिग को डिटेन किया। पुलिस पूछताछ में इन आरोपियों ने शहर और आसपास के गांव में करीब 7 लूट की वारदात को कबूला है। झालावाड़ के सदर थाना पुलिस ने अवैध मादक पदार्थ उत्पादों और को बेचने और बेचने वालों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया। नशीले सामानों की अवैध खेती करते एक आरोपी किसान को गिरफ्तार किया है। झुंझुनू में चिटफंड कंपनियों के जरिए ठगी करने वाले एक ठग को पुलिस ने 9 साल की कड़ी मशक्कत के बाद गिरफ्तार किया। एएसआई आशुतोष शर्मा ने बताया कि 2013 और 17 में अलग अलग चिटफंड कंपनियों के जरिए लोगों से पैसों की ठगी करने के मामले में जयपुर के सूरज की तलाश पुलिस को थी।
झुंझुनू कोतवाली पुलिस ने चलाए जा रहे वारंटियों के विरुद्ध धरपकड़ अभियान चलाया। पुलिस ने 7 साल से फरार एक वारंटी को गिरफ्तार किया है। भीलवाड़ा के मांडल में नेशनल हाईवे 79 पर पुलिस पुलिया से उतरते ट्रक के चालक को झपकी आने से ट्रक डिवाइडर से टकरा गया। दुर्घटना में चालक गंभीर रूप से घायल हो गया और हाईवे पर करीब 1 किलोमीटर लंबा जाम लग गया। गनीमत रही कि इस हादसे में कोई बड़ी जनहानि नहीं हुई। पाली के सादड़ी में कॉम्प्लेक्स निर्माण कार्य के दौरान अचानक छत गिर गई। इस दौरान न वहां काम कर रहे 5 लोग दब गए, जिनमें 2 लोगों की मौत हो गई जबकि 3 लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। सादड़ी ईगल रेस्क्यू की टीम ने घायलों को बाहर निकालकर अस्पताल पहुंचाया। फतेहपुर में पुलिस की टीम ने 5 साल पुराने मामले में एक की गिरफ्तारी की है। युवक पुराने मामले में अस्थायी वारंटी था। अनूपगढ़ में बाइक से फिसलने से हादसा हो गया। युवक को आई गंभीर चोट। बाइक चालक की जेब से मिली नशे की गोलियां। बारां जिले में मंगलवार को सबसे ज्यादा बारिश अटरू में दर्ज की गई। यहां पर करीब 98 mm बारिश हुई। अटरू में करीब 30 से 40 मिनट तक तेज बारिश का दौर चला, जिससे लोगों को गर्मी और उमस से काफी राहत मिली। देश भर में समुदाय विशेष द्वारा विरोध के नाम पर किए जा रहे पथराव, हिंसक घटनाएं, विभिन्न धार्मिक शोभा यात्राओं पर पत्थरबाजी के विरोध में समस्त हिंदू समाज बेंगू द्वारा मौन जुलूस निकालकर महामहिम राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन उपखंड अधिकारी को सौंपा गया है।
हमने महामहिम राष्ट्रपति महोदय के नाम पर एक मांग पत्र प्रस्तुत किया है ज्ञापन के रूप में कि इन घटनाओं पर नियंत्रण के लिए प्रभावी कानून काम में लिया जावे एवं ऐसी अराजक ताकतें जो भी हैं उनको कानून के प्रावधानों से पूरी तरह से नियंत्रित किया जावे।
श्रीगंगानगर की ग्राम पंचायत कालवासिया में ग्राम पंचायत द्वारा हटाए गए अतिक्रमण के विरोध में एसडीएम ऑफिस के आगे आज 9वें दिन भी धरना जारी रहा। धरने पर बैठे लोगों ने कहा कि प्रशासन उनकी एक नहीं सुन रहा। ऐसे में 10 लोगों की कमेटी बनाई जाएगी और गांव-गांव जाकर लोगों को जागृत किया जाएगा और न्याय की मांग की जाएगी।
जैसा कि सर्वविदित है, संबंधित सरकार के विधायक के नीचे अन्यायपूर्वक हमारे कालवासिया गांव के अंदर कालू राम जी के घर में घुसपैठ करते हुए प्रशासन के नाम पे प्रशासन के नुमाइंदों द्वारा लूट और बलवा किया गया, गेहूं चुरा ली गई और वहां के कीमती सामानों में तोड़फोड़ की गई। उसको लेके 1.25 महीने से न्याय के लिए हर वर्ग, हर समाज, हर जाति, हर पार्टी का व्यक्ति सड़कों पे है, लेकिन यहाँ की सरकार के कानों में रू नहीं देख रही है।
राजस्थान प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा और पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट के निर्देश के अनुसार केंद्र की भाजपा सरकार द्वारा संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग करने के आरोप लगाते हुए राहुल गांधी से चल रही पूछताछ के खिलाफ जिला मुख्यालय पर गांधी पार्क में धरना और घंटाघर पर विरोध प्रदर्शन किया गया है। माली समाज के आरक्षण की मांग को लेकर शुरू हुआ आंदोलन आज टोंक में भी देखने को मिला। टोंक के डाक बंगले में माली समाज के संरक्षक कमलेश सिंगोदिया की अगुवाई में जिले भर से सैकड़ों की तादाद में माली समाज के लोग जुटे, जहां से कलेक्ट्रेट तक जुलूस निकालकर विरोध प्रदर्शन किया गया और कलेक्टर का घेराव करके आरक्षण की मांग को लेकर जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा गया। जयपुर के शाहपुरा में माली समाज के आरक्षण की मांग अब जयपुर ग्रामीण इलाके में पहुंच चुकी है। आरक्षण की मांग को लेकर सैनी समाज के लोग सड़क पर उतर गए। मनोहर और टोल के पास भी बड़ी संख्या में सैनी समाज के लोग एकत्रित हुए और उन्होंने टोल प्लाजा के पास अनिश्चितकालीन धरना शुरू कर दिया। धरने में माली समाज के विभिन्न संगठन और लोग पहुंच रहे हैं।
अजमेर की ब्यावर में हिंदू जागरण मंच और वीर हिंदू आर्मी के पदाधिकारियों ने देश भर में नूपुर शर्मा के खिलाफ की जा रही आपत्तिजनक टिप्पणियों और शिवलिंग को फव्वारा बताकर हिंदू धर्म की भावनाओं को ठेस पहुंचाने की कड़े शब्दों में निंदा करते हुए आक्रोश जाहिर किया। साथ ही देश भर में उपद्रव के दौरान पत्थरबाजी की घटनाओं में शामिल उपद्रवियों के खिलाफ कठोर कार्रवाई की मांग की।
ज्ञापन में हमने ये कहा है कि जो ये देश में कट्टरपंथी लोग जो विशेष समुदाय के लोगों को भड़काकर और जुम्मे की नमाज के बाद में देश में दंगे करवा रहे हैं, पथराव करवा रहे हैं, उन पर तुरंत प्रकार से अंकुश लगाया जाए और उन पर ठोस कार्रवाई की जाए। जो प्रतिबंधित संगठन है वो देश में आग लगाने का प्रयास कर रहे हैं और जगह जगह पथराव कर रहे हैं और ब्रेन वॉश कर रहे हैं विशेष समुदाय के लोगों का, तो इनके ऊपर ठोस कार्रवाई की जाए और ऐसे संगठनों को, प्रतिबंधित संगठनों को बैन किया जाए, PFI जैसे संगठनों को।
सीकर के बेसवा गांव में रास्ते पर हुए अतिक्रमण को हटाते समय तहसीलदार फारूक अली खान पर किए गए हमले का कर्मचारियों ने विरोध किया। एसडीएम और तहसीलदार के राजस्व कर्मचारियों ने विरोध जताते हुए आधा दिन का अवकाश लिया। साथ ही मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा है। फलोदी को जिला बनाने की मांग एक बार फिर से उठने लगी है। इस बार प्रदेश की गहलोत सरकार के नेता और कार्यकर्ताओं के साथ कांग्रेस पार्टी के समर्थक कर रहे हैं। विभिन्न संगठनों ने भी मांग की है। टोंक में देवली के स्वामी विवेकानंद राजकीय मॉडल स्कूल में ग्रीष्मकालीन अवकाश में शिक्षा संकुल जयपुर के निर्देश के अनुसार संचालित हॉबी क्लासेस का समाज समसा से आए कार्यक्रम अधिकारी शैलेंद्र शर्मा ने औचक निरीक्षण किया है। सरकार द्वारा बहरोड नगर पालिका को नई दमकल देने के बाद आज विधायक बलजीत यादव द्वारा विधि विधान से पूजन अर्चन करके हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। इस दौरान नगरपालिका चेयरमैन सीताराम यादव, उप प्रधान गजराज यादव सहित वार्ड पार्षद मौजूद रहे।
बहरोड को आज नई दमकल की सौगात मिली है। एमएलए साहब का जन्मदिन है तो ये बहुत बड़ी सौगात है बहरोड ग्रामीण क्षेत्र और शहरी क्षेत्र के लिए। जो गाड़ी है ये 4500 लीटर की कैपेसिटी है, वाटर कैपेसिटी है। इसमें सारे संसाधन है, होम की भी व्यवस्था है। जहाँ भी कहीं पे आग देने की सूचना आएगी तो मौके पे गाड़ी पहुंचाकर हम राहत पैदा कर सकते हैं।
चूरू के बैंक ऑफ बड़ौदा RSETI में योग सप्ताह के अवसर पर योग शिविर का आयोजन किया गया। शिविर में 40 प्रशिक्षणार्थियों ने भाग लिया। साथ ही संस्थान में चल रहे 6 दिवसीय बैंक मित्र प्रशिक्षण कार्यक्रम का समापन और प्रमाण पत्र वितरण भी समारोह पूर्वक आयोजित किया गया। जोधपुर में बिलाड़ा विधानसभा क्षेत्र के पीपाड़ शहर नगर पालिका में विजय मैरिज गार्डन में 3 दिवसीय विद्यार्थी उज्जवल भविष्य निर्माण आवासीय शिविर का शुभारंभ किया गया। श्री योग वेदांत सेवा समितियों और युवा सेवा संघ के द्वारा विद्यार्थियों को उन्नत करने और उनमें छिपी असीम योग्यताओं को विकसित करने के लिए इस प्रकार के शिविरों का आयोजन किया गया। चारधाम और हरिद्वार सहित विभिन्न तीर्थ स्थलों की करीब एक महीने से भी अधिक समय की धार्मिक यात्रा पूरी कर जम्भेश्वर मंदिर अरटिया खुर्द के महंत स्वामी भानु प्रकाश महाराज और उनकी शिष्य मंडली आज वापस जम्भेश्वर मंदिर पहुंची। इस दौरान उनका पूर्व जिला परिषद सदस्य डॉक्टर पप्पूराम डारा की अगुवाई में ग्रामीणों ने गाजे बाजे और ढोल नगाड़ों के साथ माल्यार्पण और पुष्प वर्षा करके स्वागत किया है।
अजमेर के ब्यावर में सामाजिक संगठन ने अपना सामाजिक सरोकार निभाते हुए राजकीय अमृत कौर चिकित्सालय प्रशासन को एक वाटर कूलर भेंट किया। इस दौरान वाटर कूलर को माला पहनाकर उनका विधिवत उद्घाटन करके रोगियों और परिजनों के ठंडे पानी के लिए समर्पित किया गया। जोधपुर में प्रशासन गांव के संग अभियान के तहत भोपालगढ़ क्षेत्र के देवातला ग्राम पंचायत में शिविर का आयोजन किया गया। शिविर का विधायक पोखराज गर्ग ने भी निरीक्षण किया और पदाधिकारियों अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिए। जोधपुर में बारिश के मौसम के साथ ही किसी भी आपात स्थिति से निपटने के लिए जिला प्रशासन ने तैयारी कर ली है। बारिश से पहले ही प्रशासन ने जोधपुर कलेक्टर परिसर स्थित नागरिक सुरक्षा कार्यालय में इसको लेकर टेलीफोन नंबर भी जारी किया। कंट्रोल रूम में 24 घंटे कर्मचारी सभी संसाधनों के साथ तैयार रहेंगे। भीलवाड़ा जिले के सहाड़ा विधानसभा क्षेत्र में गंगापुर उपखंड मुख्यालय के पास सहाड़ा पंचायत समिति परिसर में आयोजित प्रशासन गांव के संग अभियान के फॉलो शिविर में ग्राम पंचायतों द्वारा पट्टे, जॉब कार्ड, पेंशन प्रमाण पत्र बांटे गए। भीलवाड़ा में सनातन सेवा समिति के तत्वाधान में 7 दिवसीय श्रीमद् भागवत कथा ज्ञान यज्ञ महोत्सव का आगाज कलश शोभा यात्रा के साथ किया गया। शोभा यात्रा देवरिया बालाजी से शुरू होकर क्षेत्र के प्रमुख मार्गों से गुजरते हुए कलश कथा स्थल RKRC Maheshwari भवन पहुंची। कलश शोभा यात्रा में कई महिलाएं चुनरी और पुरुष सफेद वस्त्र पहनकर शामिल हुए। कोटा में आयोजित भारतीय जनता पार्टी के संभाग स्तरीय गरीब कल्याण सम्मेलन में बारिश ने डाली बाधा। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष और प्रदेश प्रभारी के मंच पर पहुंचते ही झमाझम बारिश शुरू हो गई। नागौर जिले के जायल में सरकारी कार्यालय भवनों की कमी का मामला सामने आया है। कई जगहों पर सरकारी कार्यालय निजी भवनों और अन्य कार्यालयों के साथ चल रहे आम नागरिक के साथ कर्मचारियों को भी भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा। बारां के अंता में 10 दिनों का क्रिकेट टूर्नामेंट का आयोजन किया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में प्रहलाद सिंह, हिमांशु मुकाती और विशाल गालो, अशोक यादव मौजूद रहे। जैसलमेर के रामदेवरा में श्री गंगानगर से भक्तों ने आराध्य देव बाबा रामदेव जी के समाधि स्थल पर 56 भोग का प्रसाद लगाया। पूजा अर्चना कर देश में खुशहाली की कामना की। जैसलमेर के रूणीचा नगरी रामदेवरा में हजारों लीटर पानी बर्बाद हो रहा। प्रशासन का इस तरफ कोई ध्यान नहीं है। रामदेवरा कस्बे में पाइपलाइन लीकेज होने के चलते हजारों लीटर पीने का पानी बह रहा है। धौलपुर शहर के तीर्थराज मचकुंड सरोवर पर दीपदान और महाआरती कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिससे मचकुंड तलहटी शंख झालरों की आवाज में गूंज उठा। बड़ी संख्या में मौजूद भक्तगणों ने एक साथ शंख झालरों के साथ महाआरती की। झुंझुनू में यातायात पुलिस ने चलाया विशेष अभियान। नकली हेलमेट नहीं पहनने की अपील की। 23 जून तक चलेगा अभियान। कल केंद्र सरकार द्वारा 10 लाख नौकरी के ऐलान की खुशी में झुंझुनू में बीजेपी नेताओं ने पीएम का जताया आभार। पूर्व सरपंच दीपा जांगिड़ ने कहा कि युवाओं को मिलेंगे अवसर। डूंगरपुर जिले के सागवाड़ा पंचायत समिति सभागार में जल जीवन मिशन कार्यक्रम के तहत जलदाय विभाग की ओर से फील्ड टेस्ट किट के माध्यम से पेयजल गुणवत्ता की जांच प्रशिक्षण आयोजित किया गया। इस दौरान पंचायत के लोगों को फील्ड टेस्ट किट के माध्यम से पीने के पानी की जांच करवाने का प्रशिक्षण भी दिया गया। अजमेर में डीआरएम नवीन कुमार परशुराम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया। डीआरएम ने बताया कि किस तरीके से नई तकनीकी को प्रोत्साहित करते हुए 9 उद्यमियों को रेलवे अपने साथ जोड़ने का प्रयास कर रहा है। इसके लिए स्टार्टअप लाने वाले 9 उद्यमियों को रेलवे द्वारा आर्थिक संबल भी प्रदान किया जाएगा।
राजसमंद के नाथद्वारा में विधानसभा से विधायक और विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर सीपी जोशी ने 5 दिवसीय दौरे के बाद जयपुर रवाना हुए। डॉक्टर जोशी ने नगर के उत्सव होटल में 10वीं बोर्ड में उच्च अंक लाने वाले कुलदीप जोशी सहित अन्य विद्यार्थियों को बधाई दी। बानसूर में एक आवारा सांड कुएं में गिर गया। वार्ड नंबर 11 में खाली सूखे 40 फीट गहरे कुएं में आवारा सांड की लड़ाई करते हुए गिर गए। राजगढ़ से आई टीम ने रेस्क्यू करके बाहर निकाला। सवाई माधोपुर स्थित रणथंभौर के जोन नंबर 2 में सुबह की पारी के दौरान सांभर के शिकार को लेकर दो टाइगर की आपस में भिड़ंत हो गई। दो टाइगरों की आपसी भिड़ंत देखकर पर्यटक रोमांचित हो उठे। बढ़ती गर्मी के बीच में राजस्थान के कई जिलों में जल संकट के हालात बने हुए हैं। पानी को लेकर मारामारी की नौबत है। ऐसे में रूपा रेल नदी के पानी बंटवारे को लेकर भी विवाद खड़ा हो चुका है। अलवर से निकलने वाली रूपा रेल नदी का पानी अलवर और जोधपुर में बढ़ता है, लेकिन अब अलवर में गेट लगाना पानी बंद करने की मांग उठने लगी है। जिले में जल संकट को देखते हुए गेट लगाने की मांग को लेकर धरने भी शुरू हो चुके हैं। जल पर दो जिलों के बीच विवाद शुरू हो गया है। रूपा रेल नदी के पानी के बंटवारे को लेकर अलवर और भरतपुर के बीच रार होने लगी है। अलवर से निकलने वाले 12 वीयर रूपा रेल नदी के पानी को जिले में ही गेट लगाकर रोकने की मांग जोर पकड़ने लगी है, जबकि पानी बंटवारे को लेकर स्टेट टाइम में अलवर और भरतपुर के बीच समझौता हुआ था। पानी के लिए चारों तरफ हाहाकार मचा है। अलवर के सभी 15 ब्लॉक डार्क जोन में जा चुके हैं। भूजल स्तर भी काफी नीचे पहुंच चुका है। अलवर शहर सहित ग्रामीण क्षेत्रों में भी लोग बूंद बूंद पानी के लिए सड़कों पर प्रदर्शन कर रहे हैं। पीने के पानी की किल्लत तो है ही, सिंचाई के लिए भी किसानों को पर्याप्त मात्रा में पानी नहीं मिल पा रहा है। जिले के अधिकांश बांध सूख चुके हैं। अलवर जिले में जल संसाधन विभाग के अधीन 26 बांध हैं, जिनमें सिर्फ 2 बांधों में पानी है, बाकी सब सूखे पड़े हैं, जिससे लगातार भूजल स्तर गिरता चला गया। अलवर में जयसमंद बांध में पानी लाने के लिए नए सिरे से कोशिशें शुरू की गई हैं। दरअसल अलवर से निकलने वाली रूपा रेल 12 वीयर नदी को यही नटनी का 12 पर गेट लगाकर रोकने के लिए आंदोलन शुरू किया गया, जबकि स्टेट समय में इस नदी से पानी के बंटवारे को लेकर अलवर और भरतपुर रियासत के बीच एक समझौता हुआ था, जिसके तहत यहां से निकलने वाले पानी का 1/3 हिस्सा भरतपुर और 2/3 हिस्सा पानी अलवर के लिए तय हुआ। उस वक्त भरतपुर में पानी की बड़ी समस्या थी, लेकिन अब भरतपुर में चंबल का पानी आने से समस्या नहीं है, लेकिन अलवर जिले में पानी के हालात बिगड़े हुए हैं।
अलवर जिले के जल संसाधन विभाग के अधीन 26 बांध आते हैं, जिसमें मात्र 2 बांधों में पानी है और बाकी सब सूख चुके हैं। अब बांधों में पानी लाने की कवायद के तहत अब लगातार आंदोलन देखे जा रहे हैं। यहां पर अलवर शहर विधायक संजय शर्मा ने नटनी का बारा पर बैठकर रूपा रेल नदी के पानी को अलवर के लिए रोकने के लिए आंदोलन छेड़ा है, जिसके तहत जिला प्रशासन ने कल उनके साथ वार्ता की।
अब नदी के पानी को गेट लगाकर रोकने और जयसमंद बांध में पानी भरने की मांग को लेकर अलवर शहर के विधायक संजय शर्मा अपने कार्यकर्ताओं के साथ मंगलवार को नटनी का बारा पहुंचे। पानी में बने पिलरों पर विधायक धरने पर बैठे। शाम को एसडीएम प्यारेलाल सौटवाल मौके पर पहुंचे और विधायक से चर्चा की। इस दौरान विधायक ने गेट लगाने और डीपीआर बनवाने के लिए विधायक निधि कोष से 4,70,000 की अनुशंसा जारी की।
दरअसल रूपारेल नदी का पानी के बंटवारे को लेकर भरतपुर और अलवर की रियासतों के बीच 1910 में एक समझौता हुआ था, जिसके तहत यहां से निकलने वाले पानी को 1/3 हिस्सा भरतपुर और 2/3 हिस्सा अलवर को मिलना था। लेकिन आज पानी के हालात को देखते हुए अलवर में पानी नहीं पहुंच पा रहा, भूजल स्तर गिरता जा रहा है, बांध सूखे पड़े हैं, जिसके तहत अब आवाज उठने लगी है कि नटनी का बारा पर गेट लगाकर वहां पानी को रोका जाए और इस पानी को अलवर के जयसमंद बांध में लाया जाए।
जो आज जैसा बांध पर जाम खड़े हुए हैं, ये जैसा बांध लबालब रहता था और अभी भी लबालब हो सकता है। जो हमारे पास में ही नटनी का बारा जो एक जगह है जहाँ आज अभी भी पानी थोड़ा सा जिंदा है, वहाँ पानी इकट्ठा हो सकता है। उस पानी को अगर इकट्ठा कर कंट्यूर लगा करके उस पानी को छोड़ा जाए यहाँ तो निश्चित रूप से यहाँ आ सकता है। लेकिन वहाँ पर वो धीरे धीरे रिसाव करके 3 लाख लीटर गैलन लीटर पानी वहाँ वेस्ट होता है। उस पानी को अगर किया जाए उपयोग तो निश्चित रूप से जैसा बांध पुनर्जीवित हो सकता है।
इससे पहले भी वसुंधरा सरकार में इस पर शुरुआत की गई थी। दरअसल ये मामला हाईकोर्ट तक भी पहुंचा। तब जल आंदोलन से जुड़े अनूप दायमा ने एक याचिका दाखिल की, जिसमें उनके साथ राजेश कृष्ण सिद्ध, वीरेंद्र क्रांतिकारी और रोहित शर्मा समेत कई लोग साथ थे। याचिका में अलवर के हक से पानी की मांग करते हुए यहां गेट लगाने की मांग की गई थी। 2018 में हाईकोर्ट के डबल बेंच ने नटनी का बारा पर गेट लगाने के आदेश भी दिए थे।
अलवर जिले में लगातार पानी की किल्लत बढ़ती जा रही है, जिसे लेकर समाज सेवी अनूप दायमा ने हाईकोर्ट में भी एक याचिका लगाई थी कि नटनी का बारा से होकर गुजरने वाली रूपारेल नदी के पानी को यहां गेट लगाकर रोका जाए। इस मामले में हाई कोर्ट ने भी निर्णय सुनाते हुए राज्य सरकार को निर्देशित किया था।
मैंने राजस्थान विधानसभा में प्रश्न लगाया था। प्रश्न के जवाब में माननीय मंत्री महोदय महेंद्रजीत सिंह जी मालविया साहब ने सदन के अंदर घोषणा की थी कि जो गेट पहले इस नटनी के 12 पर लगे हुए थे उन गेट को दोबारा लगाया जाएगा। लेकिन उन बातों को लगभग 2-2.5 महीने होते आए, सिंचाई विभाग ने एक इंच भी काम इसको लेके नहीं किया है।
राजस्थान हाईकोर्ट ने भरतपुर और अलवर जिलों के बीच रूपारेल नदी के पानी के बंटवारे को लेकर आदेश दिया था। राज्य सरकार को Rajasthan river basin and water resources planning act 2015 के तहत state water resources advisory council गठित करने के निर्देश दिए।
अदालत ने कहा कि काउंसिल इस मामले में 6 महीने में इसका अध्ययन कर सकारात्मक रूप से आवश्यक आदेश दे। न्यायाधीश प्रदीप नांद्रजोग और GR Moolchandani की खंडपीठ ने अनूप दायमा की याचिका पर निपटारा करते हुए आदेश दिए थे। तत्कालीन वसुंधरा सरकार की ओर से एक समिति का गठन किया गया, जिसमें तत्कालीन अलवर शहर विधायक बनवारी लाल सिंघल, तत्कालीन रामगढ़ विधायक ज्ञानदेव आहूजा, तत्कालीन अलवर ग्रामीण विधायक जयराम जाटव और भरतपुर नगर तत्कालीन विधायक अनीता सिंह को शामिल किया गया था। उस दौरान भी नदी नालों से अतिक्रमण हटाकर जयसमंद तक पानी लाने में सफलता मिली थी, लेकिन फिर नालों में अतिक्रमण के चलते फिर वही हालात पैदा हो गए।
अलवर के नटनी का बारा से होकर गुजरने वाली रूपारेल नदी के पानी को अगर यहाँ पर रोक दिया जाता है और डैम बनाकर यहाँ बारिश के पानी को इकट्ठा किया जाता है और उसके बाद इस पानी को यहाँ जयसमंद बांध में छोड़ा जाए तो यहाँ के हालात सुधर सकते हैं। दरअसल जयसमंद बांध में पानी भरने के बाद यहाँ स्थानीय लोगों को भी पानी से राहत मिलेगी और भूजल स्तर भी बढ़ेगा। अलवर ग्रामीण से भारत कुमार के साथ जुगल किशोर गांधी, जी मीडिया, अलवर।
आयोग की योजना के तहत ग्राम पंचायतें सार्वजनिक पार्कों में जिम और व्यायामशाला विकसित कर रही हैं। बीकानेर के गांव में भी ऐसा ओपन जिम बनाया गया है, जहां युवा, बुजुर्ग, युवतियां और बच्चे एक स्थान पर आकर शारीरिक व्यायाम का लाभ उठा रहे हैं। वहीं इस पहल से बच्चों में मोबाइल से अलग खेल कूद के प्रति दोबारा रुचि बढ़ रही है।
मौजूदा दौर में बच्चे हों या युवा या बुजुर्ग, सभी शारीरिक व्यायाम और श्रम से दूर हो गए हैं। मोबाइल की वजह से बच्चों को खेल कूद के लिए वक्त ही नहीं मिल पाता और युवाओं को मोबाइल पर चैटिंग से फुर्सत नहीं मिलती जो व्यायाम कर सके। गांव हो या शहर, सभी जगह ऐसी ही तस्वीर है। लोगों की ये आदत उनके स्वास्थ्य पर बुरा असर डाल रही है। बच्चों के शारीरिक विकास में कमी देखी जा रही है। ऐसे लोगों को दोबारा से खेल कूद और व्यायाम से जोड़ने के लिए पंचायत राज स्तर पर नवाचार शुरू किया गया है। राज्य वित्त आयोग की योजना के तहत सार्वजनिक पार्कों में मिनी जिम लगवाए जा रहे हैं।
ग्राम पंचायत गजनेर द्वारा जो इस चिल्ड्रन पार्क में जो झूलों की व्यवस्था की गई है, इससे बच्चे, बुजुर्ग और बालिकाएं सारे के सारे फ़ायदा उठा रहे हैं। और यहाँ पे देखिए, ये मनोरंजन का साधन भी बना हुआ है और साथ साथ इनके सेहत के लिए भी काफ़ी फ़ायदा पहुँचा रहा है।
बीकानेर के गजनेर गांव में वीरान पड़ा सार्वजनिक पार्क अब आबाद हो गया है। लोग यहां पर पहुंचकर शारीरिक व्यायाम कर एक नई ऊर्जा ग्रहण कर रहे हैं। अब सुबह और शाम को इस पार्क में रौनक रहती है।
बच्चे, युवा, बुजुर्ग और युवतियों का जमावड़ा लगा रहता है।
मैं फ्रेंड के साथ भी आती हूँ यहाँ पे और हमारा मनोरंजन भी होता है और यहाँ पे सब झूले भी खाने आते हैं सुबह शाम और हमें अच्छा भी लगता है और है ना हमें अच्छा भी लगता है, हमें यहाँ पे खेलते भी हैं।
राज्य वित्त आयोग की योजना के तहत ग्राम पंचायत ने 4,99,000 रुपए की लागत से आम जन के शारीरिक व्यायाम और विकास के लिए मिनी जिम तैयार करवाया है। ग्राम पंचायत के द्वारा चालू किए गए मिनी जिम से सभी वर्गों में उत्साह है। अब सुबह शाम सभी लोग इसका लुत्फ उठा रहे हैं। सरकार के द्वारा चालू की गई इस योजना से ग्रामीण क्षेत्र के युवा बच्चे अब दोबारा से खेलों की ओर मुड़ रहे हैं। Tribhuvan Ranga, Zee Media, Bikaner.
और इसी के साथ फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए जी राजस्थान के साथ।